आज हम बनाएँगे सरसों पालक मेथी का साग। बाज़ार में आजकल बहुत ही हरा हरा बहुत सुंदर ही साग आ रहा है तो मैंने सोचा आपके साथ इस वीडियो, ये वीडियो शेयर करूँ। तो मैंने ये मेथी और पालक सरसों रात को ही लाई थी और मैंने साफ़ करके रख लिया है। अब हम इसे धोएँगे, दो तीन बार धोएँगे क्योंकि इसमें बहुत मिट्टी होती है और इसको दो तीन बार धो के मैं आपको दिखाती हूँ अब। ये देखिए, मैंने सारा पालक दो तीन बार धो लिया है, इसमें बहुत मिट्टी थी। अब इसे हम चढ़ाएँगे कुकर में। तो हम साबुत ही कुकर में चढ़ा देंगे, ना इसको काटेंगे और ना ही इसको घोटेंगे। आज मैं आपको बहुत ही इंस्टेंट साग बनाना सिखाती हूँ। इसमें तीन चार हरी मिर्च और नमक डालेंगे और दो सीटी लगा लेंगे। जब तक हम करेंगे अपने साग की तैयारी तो यहाँ मैंने चार प्याज ली है, कुछ लहसुन लिया है, अदरक लिया है और चार ये टमाटर लिए हैं। हमें इन्हें चॉप करना है और जो चीज़ आप नहीं खाते हैं वो स्किप कर सकते हैं। ये देखिए मैंने सब चीज़ यहाँ चॉप कर ली है। अब हम कुकर खोल के देखेंगे। ये देखिए हमारा साग उबल चुका है। अब हम इसे मिक्सर में डालकर दरदरा पीस लेंगे। दरदरा ही पीसना है हमें, ज़्यादा बारीक नहीं करना है पालक की तरह। ये देखिए हमारा साग पिस चुका है। मैंने गरम गरम ही पीस दिया, जल्दी थी मुझे। अब किसी भारी बर्तन में सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम होने पर ही हींग डालेंगे, सूखी लाल मिर्च डालेंगे। अब ये प्याज कटी हुई डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा डार्क ब्राउन भूनना है हमें। और फिर अब इसमें अदरक और लहसुन दोनों ही डालकर भून लेंगे। ये देखिए मैंने सब डाल दिया है और अच्छे से अब इसे भून लूँगी मैं। कम से कम तीन चार मिनट तक अच्छे से भूनूँगी ताकि ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाए। अब इसमें टमाटर डाल देने हैं और अब थोड़ा सा मसाला डालेंगे, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, किचन किंग मसाला, नमक। आप जो मसाला नहीं खाते हो वो आप स्किप कर सकते हैं और इस मसाले को बहुत अच्छे से भूनेंगे। चार पाँच मिनट तक टमाटर गल जाने तक भूनेंगे। ये देखिए हमारा मसाला भून गया है और मैंने इसे लगातार चार पाँच मिनट तक भून लिया था। मसाले ने तेल छोड़ दिया है। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इसमें जो साग का पेस्ट बनाया था हमने वो डाल देंगे और एक बार अच्छे से चला देंगे। चलाने के बाद हमें जितना भी पानी होगा उतना हम पानी डाल के इसे एडजस्ट करेंगे। ये देखिए मैंने मिक्सर में ही पानी थोड़ा सा डाल दिया, उसमें साग लगा हुआ था तो उसमें ही मैंने डाल के पानी वो वाला ही यूज़ कर लिया है। और अब इसे अच्छे से चलाएँगे। जितना भी पानी आपको गाढ़ा पतला जितना भी बनाना है उतना पानी डालकर ढककर 10 मिनट तक पकने दें। ये देखिए हमारा साग कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। ना हमने इसे घोटा है, ना हमने इसे काटा है। ये देखिए बिल्कुल साग में मेहनत नहीं लगेगी आपको और ये आपका साग इंस्टेंट तैयार हो जाएगा आधे घंटे में। जब भी आपको सर्व करना हो देसी घी डालें और सर्व करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।